मित्र, मैं एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, AIIMS BSc nursing and paramedicals के मॉक राउंड और फर्स्ट राउंड और सेकंड राउंड से रिलेटेड आपके काफ़ी सारे डाउट थे। तो अभी तक मैं जो एम्स पैरामेडिकल के काउंसलिंग के लिए वेट कर रहे थे कैंडिडेट, तो उनको ये कंफर्म कर देना चाहता हूँ कि अभी आपका काउंसलिंग का शेड्यूल जारी नहीं किया गया है। तो आपका नेक्स्ट टू से थ्री डेज़ में पॉसिबिलिटी ये है कि आपका भी शेड्यूल जारी कर दिया जाए। तो इसकी जैसे ही एम्स पैरामेडिकल की काउंसलिंग शेड्यूल जारी किया जाएगा, आपको हमारे चैनल पे वीडियो माध्यम जानकारी प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले, जिससे कि कोई भी इन्फॉर्मेशन एम्स के द्वारा जारी की जाए उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आपका जो मॉक राउंड है दोस्तों, तो उसको काफ़ी सारे कैंडिडेट ये समझ रहे हैं कि इस मॉक राउंड में जो कॉलेज अलॉट हो जाएगी तो वही फाइनल रहेगी। तो दोस्तों, मॉक राउंड और फर्स्ट राउंड में डिफरेंस ये रहता है कि ये एक तरीके से मॉक राउंड आपका ट्रायल राउंड है। ट्रायल राउंड मीन्स कि आप अपनी जो चॉइस फील कर रहे हैं तो उस चॉइस फील में अगर आपको कॉलेज अलॉट हो जाता है मॉक राउंड में, तो आप उसी को एज it is आप फर्स्ट राउंड में आप रख सकते हैं। तो मॉक राउंड एक तरीके से मॉक ड्रिल मान सकते हैं कि आपकी प्रैक्टिस के लिए है कि आप इसमें कुछ भी गलती करते हैं तो उसको आप फिर से जो रियल राउंड होगा, जो फर्स्ट राउंड होगा, उसमें आप सुधार सकते हैं। जैसे कि अगर मॉक राउंड में आपको जो आपने प्रेफरेंस फिल किया है उसमें अगर आपको कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं होती है तो फिर आप इसमें चेंजेस कर सकते हैं फर्स्ट राउंड के लिए। तो मॉक राउंड ओरिजिनल राउंड नहीं माना जाएगा, एक तरीके से आपके लिए प्रैक्टिस सेशन मान सकते हो। तो इसमें आप कुछ भी, जैसे काफ़ी सारे कैंडिडेट ये बोल रहे हैं कि हमने जो AIIMS BSc nursing के लिए केवल छः ही कॉलेज फिल की, जबकि वहाँ पे बारह का ऑप्शन दिया गया था। तो अगर आपने छः फिल कर दी अभी और लॉक कर दिया है तो अब आप उसमें चेंजेस नहीं कर सकते। नेक्स्ट आपका जो रियल राउंड स्टार्ट होगा तो उसमें आप बारह कॉलेज अपनी फिल कर सकते हैं, या किसी कैंडिडेट ने दो ही फिल की है और अगर उन दो में उसको नहीं मिलता है तो वो जो फर्स्ट राउंड होगा उसमें पूरी पूरी कॉलेज है वो भी फिल कर सकता है। तो मॉक राउंड और फर्स्ट राउंड का डिफरेंस यही है कि मॉक राउंड एक तरीके से आपके लिए प्रैक्टिस सेशन मान सकते हैं कि आपको इस तरीके से पार्टिसिपेट करना है, और अगर ये चॉइस फील करेंगे तो इनमें से आपको कॉलेज मिलने के चांसेस ये रहते हैं। तो अगर आपको कॉलेज नहीं मिल पाती है तो आप अपना जो सीट ऑर्डर है, जो कॉलेज ऑर्डर है, उसको आप चेंज कर सकते हैं। सेम यही प्रोसेस एम्स पैरामेडिकल में भी लागू होगी। एम्स पैरामेडिकल का शेड्यूल जैसे ही जारी किया जाएगा तो उसके लिए भी मॉक राउंड है वो करवाया जाएगा। अभी AIIMS BSc nursing का चल रहा है तो मॉक राउंड के लिए ऑलमोस्ट सभी कैंडिडेट ने अपनी ऑर्डर प्रेफरेंस है वो फिल कर दिया होगा। तो उसका जो अनाउंसमेंट रिजल्ट सील्ड लोकेशन का है वो इकतीस एक दो हज़ार बाईस को जारी किया जाएगा, जो आपका फाइनल नहीं रहेगा। अगर मॉक राउंड का जो रिजल्ट जारी किया जाएगा तो आप उसको ये मान के ना चलें कि आपको उसमें सीट अलॉट हो गई तो अब आपको वो कॉलेज मिल ही जाएगा। ये केवल एक ट्रायल राउंड है।
जो आपका रियल राउंड स्टार्ट होगा वो आपका एक फरवरी से स्टार्ट होगा और एक फरवरी से आपका दो फरवरी तक पाँच बजे तक आप उसमें जो भी चॉइस फिल करेंगे, जो भी ऑर्डर आप कॉलेज का रखेंगे वो आपका फाइनल रहेगा। और जो फर्स्ट राउंड में आपको जो सीट अलॉट होगी वही आपकी फाइनल रहेगी। अगर आपको फर्स्ट राउंड में जो सीट अलॉटमेंट होगा उसी से ही आपका एडमिशन होगा। ये केवल आपका ट्रायल राउंड है। फर्स्ट राउंड का जो सीट अलोकेशन है वो आपका पाँच फरवरी 2022 को जारी कर दिया जाएगा और आपका जो ऑनलाइन जो अलोकेशन सीट है वो सात फरवरी से और आपका रिपोर्टिंग का टाइम है वो सात फरवरी से लेकर ग्यारह फरवरी तक रहने वाला है। ये तो होगी दोस्तों आपके फर्स्ट राउंड की कंप्लीट ये प्रोसेस है। तो फर्स्ट राउंड आपका ग्यारह फरवरी तक आपका चलेगा। नेक्स्ट आपका फर्स्ट राउंड में अगर जिन कैंडिडेट को कॉलेज अलॉट नहीं होती है तो वो सेकेंड राउंड में जा सकते हैं। सेकेंड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपनी जो ऑर्डर आपने जो फील किया था कॉलेज का वो चेंज कर सकते हैं। आपको फ्रेश ऑर्डर उसमें आपको चूज़ करना रहेगा। तो आपका जो सेकेंड राउंड की प्रोसेस स्टार्ट होगी वो आपकी सोलह फरवरी से स्टार्ट होगी और केवल दो ही दिन का टाइम दिया जाएगा। दो दिन में ही आपको अपनी ऑर्डर चॉइस फिल करके आपको लॉक करना रहेगा। और इसका जो रिजल्ट है वो आपका 22 फरवरी से आपका 26 फरवरी तक इसमें आपको रिपोर्टिंग का आपको टाइम दिया जाएगा कि आप 22 फरवरी से 26 फरवरी के बीच में अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ में रिपोर्टिंग करवा सकते हैं। और 21 फरवरी को आपको इसका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो 26 फरवरी तक आपका रहने वाला है फर्स्ट और सेकेंड राउंड का। अब इसके बाद में अगर सीट वैकेंट रहेगी तो फिर ओपन राउंड स्टार्ट होगा और ओपन राउंड के लिए अलग से नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा कि कितनी सीट वैकेंट रहेगी। उसके लिए इनके द्वारा एम्स के द्वारा एम्स पैरामेडिकल या बीएससी नर्सिंग के लिए क्या क्राइटेरिया रखा जाता है, ऑनलाइन ही ओपन राउंड करवाएंगे या आपको फिजिकली वहाँ पे बुलाएंगे एम्स में, तो ये इनका जो क्राइटेरिया रहेगा उससे रिलेटेड आपको अलग से नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। तो जो जैसे ही नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा आपको हमारे चैनल पे वीडियो माध्यम जानकारी प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो I hope दोस्तों आपकी जो भी मॉक राउंड और फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड से रिलेटेड जो भी डाउट थे वो सारे क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी कोई डाउट रहता है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट न्यू वीडियो में नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।